baba shyam को तो कलयुग में हारे का सहारा बताया गया है, फिर भी बाबा श्याम के भक्त दुखी और परेशान क्यों? कोरी बकवास और मनगढ़ंत कहानी। जय श्री श्याम। उम्मीद करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्थ और कुशल मंगल होगा। बाबा श्याम की कृपा सदा आप सभी श्याम भक्तों पर बनी रहे। कलयुग में बाबा श्याम को हारे का सहारा क्यों बताया गया है, क्या है इसके पीछे का कारण, और फिर बाबा श्याम के भक्त दुखी और परेशान क्यों हैं? मेरे पास श्याम भक्तों के कमेंट्स आते रहते हैं, पर एक मेरे पास ऐसा कमेंट्स आया है जिसके लिए मुझे इस वीडियो को बनाना पड़ रहा है। कलयुग में तो बाबा श्याम को हारे का सहारा बताया गया, फिर बाबा श्याम के भक्त दुखी और परेशान क्यों रहेंगे? कोरी बकवास और मनगढ़ंत कहानी है। इस तरह का मेरे पास एक कमेंट आया है, तब मैं आज की इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ बाबा श्याम को हारे का सहारा क्यों कहा गया है और बाबा श्याम के जो सच्चे भक्त हैं उन भक्तों को क्या बाबा श्याम दुखी और परेशान देखकर भी कुछ नहीं करते हैं? क्या सच में बाबा श्याम के सच्चे भक्त दुखी और परेशान हैं? क्या बाबा श्याम नहीं करते हैं अपने भक्तों पर कृपा? क्या करते हैं बाबा श्याम अपने भक्तों को दुखी और परेशान? तब जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा श्याम भक्तों के साथ शेयर करें ताकि किसी भी श्याम भक्त के मन में ऐसे विचार ना आए। तब सबसे पहले हम बात करते हैं बाबा श्याम को कलयुग का देवता क्यों कहा गया है और कलयुग में बाबा श्याम को हारे का सहारा क्यों कहा गया है और बाबा श्याम को किसके द्वारा मिला है कलयुग में पूजे जाने का वरदान। बाबा श्याम भीम के पुत्र घटोत्कच और मोरवी के सबसे बड़े पुत्र जिनका नाम वीर बर्बरीक था, वो बचपन से ही बहुत वीर और महान योद्धा थे। वीर बर्बरीक ने भगवान शिव की घोर तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया और तीन अमोघ बाण प्राप्त किए। इस प्रकार बाबा श्याम तीन बाणधारी कहलाए। जब बर्बरीक को महाभारत के युद्ध का पता चला तो उन्होंने भी युद्ध में जाने का निर्णय लिया। तब उनकी माता ने उनसे वचन लिया कि जो पक्ष हारने लगेगा तुम उसकी तरफ से ही युद्ध करना, तुम हारे का सहारा बनना। तब माँ को वचन देकर वह अपने नीले रंग के घोड़े पर सवार होकर तीन अमोघ बाण और धनुष के साथ कुरुक्षेत्र की रणभूमि की ओर चल पड़े। तब ये बात भगवान श्री कृष्ण जानते थे कि जिस तरफ से वीर बर्बरीक लड़ेंगे उधर से ही सब समाप्त हो जाएगा।
क्योंकि जो भी पक्ष हारता नजर आएगा उसकी तरफ से ही युद्ध करने लगेगा। तब कौरव पांडव सबके सब नष्ट हो जाएंगे। तब भगवान श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक से उनके शीश का दान मांग लिया। तब वीर बर्बरीक ने हंसते हंसते अपने शीश का दान भगवान श्री कृष्ण को दे दिया, जिसके कारण से ही भगवान श्री कृष्ण ने उनको कलयुग का देवता और कलयुग में अपने श्याम नाम से घर घर में पूजे जाने का वरदान दिया और कहा, कलयुग में जो भी तेरे दरबार में आएगा वो खाली झोली नहीं जाएगा। और साथ ही भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि जिस भी मनुष्य की तकदीर मैंने लिख दी, यदि मैंने दुख लिख दिया तो कोई उस दुख को मिटा नहीं सकता है। उस मनुष्य को कभी भी सुख प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि मैंने उसके भाग्य में दुख लिखा है। पर आज मैं ये वरदान तुझे देता हूँ, कलयुग में जिसकी तकदीर में मैंने दुख लिख दिया, कष्ट लिख दिए, दर्द लिख दिया या तकलीफ लिख दी, तब वो मनुष्य भक्त तेरी चौखट पे आकर तेरे सामने सर रख दिया तो तेरे चौखट पर मेरा लिखा हुआ भी बदलेगा। जो भी सच्चे मन से तेरे दर्शन कर लेगा उसके सभी दुख दर्द नष्ट विनष्ट हो जाएंगे। तुम कलयुग में सभी हारे हुए भक्तों का सहारा बनोगे। ये आशीर्वाद स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने दिया था, इसलिए ही वीर बर्बरीक को भगवान श्री कृष्ण के श्याम नाम से जाना जाता है और श्याम रूप की पूजा होती है। और हर दिन बाबा श्याम के दरबार में चमत्कार देखने को मिलते ही रहते हैं, किसी ना किसी भक्त के साथ। हम बात करते हैं कि बाबा श्याम के भक्त परेशान और दुखी क्यों हैं? बाबा श्याम क्या हमें दुख देते हैं? क्या बाबा श्याम अपने भक्तों की नहीं सुनते हैं? तब बाबा श्याम भक्तों के दुख को तो एक चुटकी बजाकर खत्म कर सकते हैं। तब इतनी पूजा आराधना करते हैं, फिर भी इतने तकलीफ में क्यों हैं? हमारे जीवन में आखिर बाबा श्याम चाहते क्या हैं? तब बाबा श्याम हमारी मदद क्यों नहीं करते हैं? तब बाबा श्याम किसकी मदद करते हैं? क्या बाबा श्याम सबकी सुनते हैं? जीवन में इतनी कठिनाइयाँ, इतने दुख, इतनी परेशानियाँ, तब बाबा श्याम हमारे दुखों का निवारण क्यों नहीं करते हैं? तब आज मैं आपको गीता के एक श्लोक के माध्यम से समझाने की कोशिश करूंगी। उम्मीद करती हूँ कि आपके समझ में आएगा कि बाबा श्याम दुख क्यों देते हैं। तब बाबा श्याम के भक्त हमेशा परेशान और दुखी रहते हैं। ये बिल्कुल गलत है। दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, पर जब हम बाबा की शरण में जाते हैं शुरुआती दौर में, तब तक हम परेशान और दुखी रहते हैं। जब बाबा की भक्ति करते हैं तब बाबा श्याम की कृपा होती है।
देखो, आपने देखा है पहले सुदामा सुदामा थे, लेकिन जब उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की सच्चे मन और पूर्ण विश्वास के साथ, तब वो दो लोकों के स्वामी बन गए। तब भगवान अपने भक्तों को कभी दुखी और परेशान नहीं करते हैं। शुरुआत में हम दुखी परेशान होते हैं, ये सच है। भगवान सदा अपने भक्तों की रक्षा करते हैं और भगवान ही अपने भक्तों का पालन करते हैं। रही बात baba shyam की, अपने भक्तों को परेशानी और दुख क्यों देते हैं, तो इसका प्रश्न का उत्तर कितना सरल है। जब हम सबसे ज़्यादा खुश होते हैं, जब हमारे जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती है और हम औरों से ज़्यादा सुखी रहते हैं, तब क्या आपने किसी और को बुलाकर अपना सुख बांटा? तब क्या हमने किसी और को भी खुशी और सुख देने का प्रयास किया? नहीं, हमने ऐसा नहीं किया। जब हम सबसे ज़्यादा सुखी थे तब हमने किसी के साथ अपनी खुशियाँ नहीं बांटी और उस समय हमने भगवान को भी याद नहीं किया। जब बारी दुख की आई तब हमने भगवान को सबसे पहले याद किया और उनसे शिकायत की। तब हमने बोला, बाबा श्याम के भक्त परेशान क्यों हैं, क्यों दुखी हैं? जब हमने ही सब कुछ किया है, सुख भी हमने ही भोगा है, सारी खुशियाँ ही हमने भोगी हैं, तब आपका दुख भोगने के लिए कोई दूसरा व्यक्ति कैसे आ सकता है? दुख भी आपको ही भोगना पड़ेगा ना। मनुष्य का स्वभाव ही कुछ ऐसा होता है कि सुख में किसी को याद नहीं करता है और दुख में सबसे ज़्यादा भगवान को याद करता है। तब हम चाहे जितने भी बड़े क्यों ना बन जाएं, मनुष्य को अपना वास्तविक स्वभाव नहीं भूलना चाहिए जो भगवान ने हर इंसान को दिया है। जब तक हमें दुख का पता नहीं चलेगा तब तक हमें सुख का अनुभव नहीं हो सकता है। तब हम जान ही नहीं सकते हैं कि दुख और परेशानी क्या होती है और सुख क्या होता है। तब इंसान को अपने कर्म अवश्य करने चाहिए, जैसे भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से भी कहा है। अर्जुन से भगवान श्री कृष्ण ने कहा, भगवत गीता के तीसरे अध्याय के 8वें श्लोक में कहा है, कर्म ना करने से कर्म करना श्रेष्ठ है। यदि तुम कर्म नहीं करोगे तो शरीर का रिवाह भी नहीं होगा। भगवान हमें दुख क्यों देता है? भक्तों, सच यही है कि अर्जुन को भी अपना युद्ध स्वयं ही लड़ना पड़ा था। भगवान अपने भक्तों की मदद जरूर करते हैं। कर्म तो भक्त को ही करना होगा, जैसे अर्जुन ने स्वयं अपना कर्म किया था। इस तरह की वीडियो देखने के लिए, बाबा श्याम से जुड़ी जानकारी पाने के लिए khatu ka raja shyam चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा श्याम भक्तों के साथ शेयर करें।
ताकि वो भी बाबा श्याम से जुड़ी सही जानकारी प्राप्त कर सकें। अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। जय श्री श्याम।